हिमाचिल परदेश मेडिकल अफसर संग ने सरकार के उस निर्णे का कड़े शब्दों में विरोध किया है जिसमें उन्होंने अन्य डिपार्टमेंट के जैसे कि आयरवेदा और डिंटल के लोगों को मेडिकल डिपार्टमेंट में शेंचिन पोस्ट पर डिस्टिक प्रोग् परदेश मेडिकल अफसर संग ने सरकार के उस निर्णे का कड़े शब्दों में विरोध किया है जिसमें उन्होंने अन्य डिपार्टमेंट के जैसे कि आयरवेदा और डिंटल के लोगों को मेडिकल डिपार्टमेंट की शेक्षन पोस्ट पर डिस्ट्रक प्रोग्राम कि आप IS की सेवाएं दे और IS को कहो कि आप IPS की सेवाएं दे क्योंकि दोनोंने UPSC का एक्जाम दिया है तो क्या ये तरक संगत है तो इसलिए उन्होंने कहा कि अगर डिंटल डिपार्टमेंट को आगे बढ़ाना है तो उनके लिए BMO डिंटल, CMO डिप्टी, डिरेक्टर ड की पोस्ट क्रियेट किये जाएं क्योंकि उनका डिरेक्टर अलग है संग ने आगे कहा कि हमारे मेडिकर डिपार्टमेंट में बैसे ही प्रमोशन की बहुत ही कम मौके हैं और अगर उनको भी दूसरी डिपार्टमेंट को दिया जाएगा तो बैस तरसर भीमानी होगी संग ने कहा कि सरकार संग की मांगों को लेकि जायदा गंबीर नहीं दिख रही है पिछले काफी समय से सरकार से बार बार मुलाकात करके परदेश की जनता के हित में और परदेश की डक्टरों के हित में संग ने सरकार के पास मांगे रखी है लेकिन अभी तक उन पर जायद इस सेवाई हाशिर हो सकें लेकि इस पर भी किसी तरह का विचार नहीं किया जा रहा है संग ने आगे कहा कि अगर इसी तरह का रभिया सरकार ने आखिर त्यार करके रखा है तो संग को संगर्ष के रास्ते पर जाने के लिए मजबूर होना पड़ेगा हिमाजल बदेज मेडिकल अपसर संग सरकार के इस निर्णे का कड़े शब्दों में विरोध करता है कि उन्होंने डेंटल डिपार्टमेंट के लोगों को एज ए प्रोग्राम अपसर हमारे डिपार्टमेंट में नियूट किया हमने यह लड़ाई बड़े संगर्ष के बाद पिछली सरकार के समय में जीती थी और हमने कहा था कि हमें अपने डिपार्टमेंट में सिर्फ हमारे मेडिकल अपसर अमडिवियस डॉक्टर ही चाहिए ना कि डेंटल या अरवेदा से अगर डेंटल डिपार्टमेंट के किसी भी डॉक्टर को परमोशन देना है तो उनके डिपार्टमेंट में एम्मो डेंटल है उनको भी एम्मो डेंटल बनाईए दिप्टी डेंटल बनाईए ताकि उनकी भी परमोशना हूँ ना कि उनको लाके हमारे डिपार्टमेंट में आप प्रोग्राम अपसरवना यहां में इसके कड़े शब्दों में विरूद करते हैं इसके लिए आज हमने एक पत्तर भी मुख्यमंतरी महोदे को लिखा है और स्वास्यमंतरी महोदे को लिखा है कि हमारी इस मांग वे विचार करें यह मांग नहीं है, इसको हमने पिछलिवा संखर्ष करके इसको चीज को हमने मनवाया था और सरकार ने माना था कि किसी भी तरह के दूसरे डिपार्टमंट के बंदों को जो है हमारे डिपार्टमंट में नहीं रखा जाए, यह तो वही वाली बात होगी और युपियेस को झेऑ, आप आई पिएस की सेवा करें आई पिएस की सेवा करी है और आई पिएस को झेऑ को कई आई पिएस के लिय के यह का झेऑ क्योंकि दोनों ने UPSC का एक्जाम दिया है तो इसका मतलब यह damit is नहीं नहीं ने PMT का एक्जाम दिया है तो when BDS के एदर गुषा दीजी एंबी WS के बुषा दीजी उनको उनके टे पाटमेट में प्रमोशन दीजीए हमारे ऑव升omart तो हमारी गोजारिश है मुख्य मंतरी महोजे और स्वास्य मंतरी महोजे से कि इस में ने को वापिस लें और हमारी दूसरी मांगों पे भी जल्द से जल्द विचार किया जाए जिसमें कि हमने मांगा था कि बियेम और एमसी अच्पिये किसी भी तरह के सेवाकाल का जो है वो शर्त नहीं होनी चाहिए तो कि इस से हमारे परदेश की जनता को सुपर स्पेशलिस्ट सेवाओं में मिलने से बंचित रहना पड़ रहा है तो सरकार से बुजारिश है कि हमारी इन मांगों को ध्यान पूरवक जो है सुनके पूरा किया जाए और जल से जल इसका निवारन किया जाए अन्य था हमें कोई और रहा पकड़ने पड़े लिए अगर सरकार हमें मजबूर करती है देखे हमने पिछली दूर बार भी हमें मानिय मुख्य मंतर जी ने हास वाश्टन दिया था कि आपकी मांगों विचार किया जाएगा हमेशा त्यार है और त्यार रहेगा